नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल aloksvlog पर। दोस्तों, जो अलमंडा का प्लांट मैं पिंक कलर का लेके आया था, वाइन वाला, इसके अंदर अब फ्लावरिंग जो है वो शुरू हो गई है। वहीं जो है एक ये बुश वैरायटी बोल के मुझे जो प्लांट नर्सरी वाले से मिला था, ये भी अब देखिए बड्स जो हैं वो बना रहा है। मधुमालती के अंदर भी खूब सारी बड्स आ गई हैं और जल्द ही ये खूब अच्छे से फ्लावरिंग करके मेरे गार्डन को अपने फूलों से भरने वाला है। बहुत ज़्यादा क्वेरीज आ रही हैं मधुमालती के प्लांट पर कैसे फ्लावरिंग पाएँ। तो मेरा ये प्लांट दोबारा फ्लावरिंग कर रहा है और कैसे जो है फर्स्ट बार फ्लावरिंग के बाद मैं इसको दोबारा फ्लावरिंग तक ले आया, ये मैं आप सभी से एक वीडियो के अंदर ज़रूर शेयर करूँगा। फिलहाल जो है आज की अपनी इस वीडियो में हम सभी एक ऐसे पौधे के बारे में बात करने वाले हैं जो कि है तो एक परमानेंट प्लांट, लेकिन फ्लावरिंग इसके अंदर सिर्फ विंटर में होती है। जी हाँ, हम बात करने वाले हैं kalanchoe के बारे में, जिसको kalanchoe के नाम से भी जाना जाता है। इसकी दो वैरायटीज पाई जाती हैं, एक इस तरीके से पत्ते वाली देशी वैरायटी और इसके अलावा जो है इसकी हाइब्रिड वैरायटी होती है। मेरे पास यहाँ पर हाइब्रिड वैरायटी में भी जो है वो दो कलर हैं, ये कि आपका ऑरेंज कलर की कटिंग्स हैं और ये आपकी जो है ये रेड कलर वाले की कटिंग्स हैं। और मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, यहाँ पर ये जितने भी पौधे आपको दिख रहे हैं ये मेरे प्लांट्स नहीं हैं, बल्कि मेरे मदर प्लांट से तैयार की गई कटिंग से तैयार पौधे हैं। तो ये मैंने इतने सारे प्लांट यहाँ पर तैयार करके रखे हैं। इसके अलावा भी मेरे पास जो है इनकी ढेर सारी कटिंग्स जो है मैंने लगाई हैं और काफ़ी सारी मैं लगाने वाला भी हूँ, क्योंकि जो है बहुत अच्छी फ्लावरिंग विंटर के अंदर इनकी होती है और इसके फ्लावर इतने लॉन्ग लास्टिंग होते हैं कि एक बार अगर खिल जाते हैं ना तो महीनों महीनों भर तक प्लांट पर बने रहते हैं। अभी भी देखिए मेरे जो है ऑरेंज कलर वाले के अंदर एक दो फ्लावर आए हुए हैं, यहाँ रेड कलर वाले के अंदर भी जो है एक एक दो दो फ्लावर्स जो हैं वो आ रहे हैं, क्योंकि ये बिल्कुल शेडी एरिया है जहाँ पर ये रखे हुए हैं, तो थोड़ा ठंडक भी रहती है, गार्डन का थोड़ा ठंडा हिस्सा है ये, तो हो सकता है इस वजह से ये अभी फ्लावरिंग कर रहे हैं। फिलहाल जो है इस रेनी टाइम पर हमको किस तरीके से इनकी केयर करनी है, चलिए उस पर आगे बात करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर भी आपको दिख रहा होगा रेड कलर वाले की कटिंग से मैंने जो है वो नए पौधे कुछ तैयार किए हैं और अब तो ये बहुत अच्छे ग्रोथ पर भी आ गए हैं। मैंने बिल्कुल जो है जब बारिश स्टार्ट हुई है तभी लगाया था और लगभग एक महीने के ये पौधे हो चुके हैं और खूब अच्छी ग्रोथ जो है वो कर रहे हैं। यहाँ पर मेरे मदर प्लांट के साथ साथ मेरे वो प्लांट भी रखे हुए हैं जिनको मैंने पिछली बार जो है कटिंग से और लीफ प्रोपगेशन से तैयार किया था। तो एक पौधा ये मेरा मदर प्लांट से मैंने तैयार किया था और दूसरा मैंने ऑरेंज वाले से ये वाला पौधा तैयार किया था और ये दोनों हैं मेरे मदर प्लांट। तो इसमें ऑरेंज वाले की हालत तो बहुत अच्छी है, अभी ये बहुत अच्छे से जो है ग्रो कर रहा है और I think मुझे लगता है कि पिछली बार से भी अच्छी ग्रोथ पर है ये। वहीं पर रेड कलर वाले के अंदर मुझे कुछ खराबी जो है वह नज़र आ रही है। तो हो क्या रहा है कि इसकी ब्रांचेज यहाँ नीचे से देखिए जो है ये ब्लैक कलर होकर पता नहीं कैसे देखिए ये बिल्कुल टूट सी के निकल सी जा रही हैं। क्यों ऐसा हो रहा है ये भी मैं आप सभी को आगे वीडियो के अंदर बताऊंगा। दो कलर मेरे पास और हैं, एक ये जो है डार्क पिंक कलर है और एक ये लाइट पिंक कलर जिसके अंदर की अभी फ्लावर भी आ रखा है। सबसे पहले तो आप सभी को मैं इसकी केयर टिप्स के बारे में बताऊं तो अभी मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने अपने प्लांट को ऐसी जगह पर शिफ्ट कर लिया होगा जहां पर इनको डायरेक्ट सनलाइट नहीं मिलती होगी, सिर्फ ब्राइट लाइट ही जो है वो मिलती होगी। शायद अब फ्लावर्स भी नहीं आ रहे होंगे, अगर आके ख़त्म हो चुके होंगे तो आप लोगों ने तोड़ दिया होगा। मेरे तो कुछ प्लांट पर अभी फ्लावर्स आ रहे हैं, कुछ ब्रांचेस पर मैंने ऐसे रख छोड़ा है। तो सबसे पहला तो आपको इनको शेडी एरिया में प्लेस कर लेना है जहां पर इनको जो है सिर्फ ब्राइट लाइट मिले। दूसरी चीज़ हमको क्या करनी है, मिट्टी को चेक करके पानी देना है। ये आपका पौधा जो होता है इसकी वाटरिंग रिक्वायरमेंट बहुत कम होती है विंटर में, जबकि इसका ग्रोथ और फ्लावरिंग टाइम होता है उस टाइम पर ही हम इनको जब पानी देते हैं तो मिट्टी को चेक करके देते हैं। तो अभी भी आपको ध्यान रखना है, मिट्टी को चेक कीजिए और उसके बाद ही पानी दीजिए। हालांकि मिट्टी अगर इनकी कुछ ड्राई साइड पे भी चली जाती है, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये मेरी सारी की सारी जो है वो सैंडी सॉइल्स के अंदर लगे हुए हैं, तो अगर ये कुछ ड्राई साइड पे भी चली जाती हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। हालांकि जो है सबसे बेस्ट मेथड है कि, कि आप जो है मिट्टी को चेक कर लीजिए और उसके बाद अपने सभी पौधों को जो है वो पानी दीजिए। अगला जो काम करना है, हमें अपने पौधे को डायरेक्ट रेन से भी बचाना है। मेरा ये पौधा जो नुकसान हुआ है सिर्फ इसी वजह से हुआ क्योंकि बौछारें बहुत तेज़ी के साथ अंदर आ रही थी और ये मेरा पॉट जो था इसके अंदर कुछ वाटर लॉगिंग ज़्यादा हो गई थी। मैंने जब देखा, मैंने पानी तो निकाल दिया, इसके अंदर से भी निकाला था, लेकिन पता नहीं कैसे जो है ज़्यादा घना होने की वजह से या किसी वजह से इसके अंदर फंगस लगा और ये ब्रांचेज जो हैं वो ख़राब हो रही हैं। हालांकि इनको मैं कटिंग लगा लूँगा। तो आपको जो है डायरेक्ट रेन से भी बचा के रखना है। बारिश का पानी बहुत ज़्यादा जो है आपके पौधों के ऊपर नहीं पड़ना चाहिए। बौछारें पड़ती हैं, फुहारें पड़ती हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इसके साथ साथ जो है हमें अगर बारिश ख़त्म होती है तो अपने इन पौधों पर फंगिसाइड का स्प्रे ज़रूर करना है। फंगिसाइड में आप साफ का फंगिसाइड ले ले, ले सकते हैं। इसके अलावा जो है अगर आपके पास फंगिसाइड साफ का ना हो या किसी अदर कंपनी का, तो आप उसकी जगह पर अपने घर के किचन में उपस्थित हल्दी का भी इस्तेमाल जो है इनके ऊपर स्प्रे के रूप में कर सकते हैं। साथ ही साथ इनकी जड़ों में भी दे सकते हैं। फंगिसाइड भी आपको बिल्कुल ऐसे ही देना है, स्प्रे करके भी देना है और साथ ही साथ जो है जड़ों में भी देना है। ध्यान रहे कि फर्टिलाइज़र हमको अपने इन पौधों को इस टाइम पर बिल्कुल भी नहीं देना है, क्योंकि ये ग्रोथ तो थोड़ा-थोड़ा करते ही रहेंगे। थोड़ा क्या, बारिश के टाइम पर अब इनकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो जाएगी, लेकिन आपको अलग से इनको फर्टिलाइज़र बिल्कुल भी नहीं देना है। फर्टिलाइज़र हम इसको देंगे अक्टूबर के फर्स्ट वीक में, जिससे उस टाइम पर ये ग्रोथ पर भी आए और नवंबर तक जो है इसके अंदर आपको फ्लावरिंग जो है वो मिलने लगे। तो ध्यान रहे, अभी इनको हमको बिल्कुल भी फर्टिलाइज़र नहीं देना है। फर्टिलाइज़र देने का जो सबसे सही टाइम इनका होगा वो अक्टूबर का सेकेंड वीक होगा जब हम इसको फर्टिलाइज़र देंगे और ये धीरे धीरे करके ग्रोथ और साथ ही साथ अच्छी फ्लावरिंग पर जो है वो आ जाएगा। तो ये है वो चीज़ें। और सबसे बड़ी चीज़ इस टाइम पर जो है आप अपने पौधे को चेक करते रहिए, इस पर स्पाइडर माइट्स और मेली बग्स का भी अटैक होता है। आप ये कंडीशन आने ही मत दीजिए अपने पौधों पर जो है, जिस तरीके से मैंने बारिश के बाद फंगिसाइड का स्प्रे रेगुलर करने को कहा है, उसी तरीके से जो है आप अपने इन पौधों पर हर दस दिन के अंदर जो है नीम ऑयल का स्प्रे भी ज़रूर कर दीजिए। नीम ऑयल का स्प्रे करने के लिए जो है आप गर्म पानी लीजिए, उसके अंदर नीम ऑयल को डाल दीजिए। जब पानी ठंडा हो जाए तो आप जो है स्प्रेयर में भरकर जो है अपने पौधों पर अच्छे से स्प्रे कर लीजिए। इनकी पत्तियों को अच्छे से जो है वो धुल दीजिए। अगर कहीं पर माइट्स या बग्स या मिली बग्स का अटैक हुआ है तो धीरे धीरे करके वो ख़त्म भी हो जाएंगे, अगर नहीं हुआ है तो फिर नहीं ही होगा। तो बस इतनी सारी चीज़ों का ध्यान रखने के बाद हमारा ये पौधा जो है विंटर तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग के लिए तैयार हो जाएगा और खूब अच्छे से जो है फ्लावरिंग भी करेगा। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.